हाय फ्रेंड्स, कैसे हैं आप? इस वीडियो में बात करेंगे MI versus LKN Dream11 prediction, यानी मुंबई इंडियंस और लखनऊ सुपर जायंट्स का मैच है। दोनों टीम्स टूर्नामेंट से बाहर हैं, यहाँ पे कुछ नए सितारे आपको खेलते दिखेंगे। वैसे मैं पर्सनली चाहता हूँ यार बुमराह साहब हमारे तेरह मैच लगातार अच्छा करके आ रहे हैं, आज मुंबई वालों रेस्ट दे दो और यंग अपने प्लेयर्स को खिलाओ, और दोनों टीम्स ये एक्चुअली कर भी सकती है। आपको क्या लगता है क्या होने वाले हैं चेंजेस आज के, कमेंट करके जरूर बताएं। क्या किसी प्लेयर का डेब्यू देखना चाहते हो, क्योंकि कुछ सुनहरे चेहरे आज नए पहली बार आईपीएल में देखने को मिल सकते हैं। वीडियो फुल देखना, क्योंकि जब नए सितारों की एंट्री होती है सबकी नजर फोरकास्ट फैमिली की वीडियो पे होती है, तो आप भी फुल ऑन देखना। दोस्तों यहाँ पे मैं ग्राउंड डायमेंशंस, बल्लेबाजी क्रम सब कुछ बताता हूँ। टेलीग्राम का आज का अपडेट वैसे ही इंपॉर्टेंट है क्योंकि चेंजेस होंगे, तो मैं हर चीज बताऊंगा। आप जरूर टेलीग्राम में आ जाओ, जहां पांच लाख लोग जुड़ चुके हैं। लिंक मिलेगा वीडियो डिस्क्रिप्शन और टॉप कमेंट में। यदि नहीं जुड़े हैं टेलीग्राम में जरूर जुड़ जाएं। यूट्यूब पे अगर आपने हमें सब्सक्राइब नहीं किया है, सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर प्रेस करें। यहाँ पे सब्सक्राइब का बटन है, साथ में बेल आइकन, नीचे ऑल नोटिफिकेशन ऑन करें, जिससे सब वीडियोस की सबसे पहले आप नोटिफिकेशन पाएंगे और वीडियो देख पाएंगे। यहाँ पे दोस्तों आपको बता दूं, पिच रिपोर्ट देखने को मिल रही है। ब्यूटीफुल स्टेडियम है वानखेड़े स्टेडियम, जहां पे आपको तेजी रन देखने को मिलते हैं। तेजी से रन तो देखने को मिलते हैं, लेकिन स्टार्ट में ही उन्हीं तेज गेंद बॉलर्स को जो स्विंग देखने को मिल रही है, उससे काफी प्लेयर्स को यहाँ घाटा भी हुआ है, बड़े-बड़े प्लेयर्स भी जल्दी आउट हुए हैं। तो ये चीज का ध्यान रखना, स्टार्ट में होगी स्विंग, उसके बाद रन बनेंगे। अच्छा खासा ग्राउंड है और ड्यू आ गई फिर तो काफी अच्छे रन बन ही जाते हैं। पिछले कुछ मैचेस में रन तो बने, लेकिन पेस बॉलर्स को भी काफी एडवांटेज देखने को मिला है दोस्तों। यहाँ दो सौ भी क्रॉस हुआ है, लेकिन सिर्फ दो मैचेस में, एक ये वाले मैच में और एक ये वाले मैच में। बाकी मैचेस में आप देखोगे नॉर्मल स्कोरिंग हुई है, पिछले दो मैच में ज्यादा स्कोरिंग नहीं हुई। हालांकि नोटिस करना, यहाँ पे ग्यारह विकेट गई इस मैच में, यहाँ बीस विकेट। ओवरऑल विकेट्स आप देखोगे जाने लगी है पिछले कुछ मैचेस में ज्यादा। छह मैचेस के लिए यहाँ पे पिच यूज भी हो गई है, ऑब्वियसली मल्टीपल पिचेस होती है, बट अगर ऐसी विकेट यूज हो जो पहले इस्तेमाल हो चुकी है, स्पिन भी गेम में आ सकता है। ओवरऑल वानखेड़े में हमेशा स्विंग रहती है, थोड़ी तेज हवा चल रही हो बाई चांस फिर तो आपको पता है और ही यहाँ पे स्विंग रहेगी। अठहत्तर में साठ फास्ट, सोलह स्पिन, दो रन आउट, आपको फास्ट बॉलर्स और रन स्कोरर्स का एडवांटेज मिल रहा है। वेन्यू के किंग रोहित शर्मा है, यहाँ पे बहुत क्रिकेट खेले हैं, सूर्य का भी रिकॉर्ड अच्छा है। चौंतीस की एवरेज आपको रोहित की मिलेगी, जहां पे एक सेंचुरी और सोलह अर्धशतक भी हैं। वैसे ही सूर्य का यहाँ पे दो शतक है, ग्यारह अर्धशतक, इस ग्राउंड पे अच्छा रिकॉर्ड है। बाकियों के आप नंबर रीड करोगे तो यहाँ पे केएल राहुल का रिकॉर्ड अच्छा है, इवन हार्दिक पांड्या का अच्छा है, क्विंटन डिकॉक की भी अच्छी एवरेज है, ठीक है, दीपक हुड्डा की भी ठीक है, टिम डेविड की एवरेज अच्छी है, तिलक की एवरेज अच्छी है। तो ये सब आपको नंबर्स देखने को इस ग्राउंड के मिल रहे हैं। अब हम बॉलिंग पे एक बार आ जाते हैं। बॉलिंग में अगर आप देखोगे बुमराह साहब पैंतालीस पे पचपन विकेट है। मैं तो चाहता हूँ इनको रेस्ट दे दो यार वर्ल्ड कप से पहले, मेरे को तो लगता है वेल डिजर्व रेस्ट होगी। बाकी हार्दिक तिरेपन में बयालीस, कृणाल पांड्या बत्तीस में तीस, पीयूष चावला बीस में सोलह, आकाश सात में ग्यारह, शम्स मुलानी नौ में दस। बाकी नंबर्स आप देखोगे तो गोडसिया के पांच में छह हैं, बाकी तीन में पांच मोहसिन के हैं। देखो इंटरेस्टिंग टीम्स खेलने वाली है आज। आज आप चेंजेस की भी उम्मीद कर सकते हो, जो भी प्लेयर खेलेगा उस पर आपको गौर करना होगा, जो मैं टेलीग्राम पे इन्फॉर्म करूंगा ही आपको। ओवरऑल हेड टू हेड में भाई चार एक से लखनऊ आ गया। इस सीजन भी एक मैच हुआ था जिसमें स्टोइनिस की बदौलत जीत गई थी लखनऊ।
आपको वो मैच भी दिखा देता हूँ, मुंबई को ज्यादा रन करने का मौका नहीं मिला था, 144 ही कर पाए थे मुंबई वाले, लखनऊ ने उसको आसानी से चेस कर लिया था। वैसे लखनऊ की भी विकेटें गई थी, बट स्टोइनिस ने अच्छा खेला था मैच में। Nehal Wadhera 46, Tim David 35 not out, Ishan Kishan 32, Hardik 0 run और 2 विकेट, रन 0 मारे बट विकेटें 2 थी। नुवान तुषारा 1 विकेट, कोटजिया 1 विकेट, जबकि स्टोइनिस के 62 रन 1 विकेट बहुत इंपॉर्टेंट बने थे, हमने भी लिया था और वीसी भी थे हमारे। राहुल ने 28 मारे थे, मोहसिन 2 विकेट उस मैच में जबरदस्त खेले थे, नवीन उल हक 1 विकेट, रवि बिश्नोई 1 विकेट। ये पिछले हेड टू हेड की कहानी है। उससे पिछला हेड टू हेड जो इकलौता मैच जीती है ना मुंबई लखनऊ से, वो हुआ था चेन्नई के मैदान पे। इंटरेस्टिंगली वो 2023 में 24 मई को चेन्नई के मैदान में हुआ था मैच। उस मैच में सूर्य कुमार ने भाई 33 मारे थे, उसमें तिलक ने 26 मारे थे, नेहाल वडेरा ने 23, आकाश मधवाल 5 विकेट, पीयूष चावला 1 विकेट। आकाश मधवाल की स्पेशल वहां पे काम बना था। स्टोइनिस 40, नवीन उल हक 4 विकेट, यश ठाकुर 3 विकेट और मोहसिन 1 विकेट। ठीक है, ये आपको देखने को मिला था जो 24 मई 2023 को चेन्नई में मैच हुआ था इन दोनों टीम्स का। भले ही वो इन दोनों टीम्स का होम ग्राउंड नहीं था, लेकिन वो मैच चेन्नई में हुआ था, ये ध्यान रख के चलना। ये दोस्तों क्योंकि एलिमिनेटर मैच था तो प्लेऑफ्स का मैच आपको पता है यहाँ पे इस साल भी चेन्नई में होने वाले हैं और अहमदाबाद में वैसे ही लास्ट ईयर भी हुआ था। अब दोस्तों आप देख रहे हो ये जो 5 मैचेस है इनका डेटा, तो भाई उसमें राहुल 3 ही मैच खेले, लेकिन भाई इंटरेस्टिंगली इनकी 2 शतक आई हैं, बहुत ज्यादा अच्छे नंबर्स हैं जो इनके 2 सेंचुरीज आपको देखने को मिल रहे हैं 3 मैच में। एक ही मैच में ये आउट हुए हैं जो इस साल का ही हेड टू हेड है जिसमें 28 मारे थे, सिर्फ एक बार ये मुंबई के आगे आउट हुए हैं, तो नंबर्स बहुत अच्छे हैं मुंबई के आगे। मार्कस स्टोइनिस 201 रन, 50 की एवरेज है, 2 हाफ सेंचुरी है, तो भाई 2 टॉप प्लेयर राहुल और स्टोइनिस मुंबई के आगे चले हैं। ईशान किशन के 5 मैच 127, 25 एवरेज, एक हाफ सेंचुरी है। बाकी कोई इंप्रेसिव नंबर्स नहीं है। एक बंदे की एवरेज टिम डेविड की धाकड़ है क्योंकि ये हर मैच ऑलमोस्ट नॉट आउट रहे हैं, सिर्फ एक बार आउट हुए हैं इन 3 इनिंग्स में, 2 बार तो नॉट आउट ही गए थे। बॉलिंग में यश ठाकुर 2 मैच 5 विकेट, अच्छा इंपॉर्टेंट है। आकाश मधवाल 2 मैच 5, ये 2 खिलाड़ी में से कोई खेलता है तो हेड टू हेड नंबर अच्छे हैं। नवीन 3 मैच 5, मोहसिन 4 मैच 5, बिश्नोई 5 मैच 5, क्रुनल ती-, 5 मैच में 3, हार्दिक 1 मैच में 2, ठीक है, जो इसी साल का मैच था। पीयूष चावला 3 में 2, मार्कस स्टोइनिस 5 में 2, मार्कस स्टोइनिस के रन भी 201 है। नुवान तुषारा 1 में 1, गेरड कोटजिया 1 में 1, जसप्रीत बुमराह 3 में 1 विकेट। बुमराह साहब को रेस्ट दे दो भाई प्लीज, हम सब चाहते हैं वो वर्ल्ड कप से पहले फिट फाइन और बेस्ट अपने कंडीशन में रहें। My11Circle पे दोस्तों आपके लिए बहुत अच्छा ऑफर है, जैसे आपको बताया बहुत सुनहरा ऑफर है। आप 20 टीम्स अपनी लगा सकते हो और कैशबैक पा सकते हो, हारते हो तो भी। वो कौन सी लीग में आपको 20 टीम्स लगानी है? मेगा जीएल में। और कैशबैक का अच्छा मौका है, मतलब आपके कितने टीम्स, 49 रुपए वाली अगर आप 20 टीम लगाते हो 980 रुपए आपके लग गए। यदि आपने 980 लगाए और आप 1000 रुपए जीत गए, 20 का नेट प्रॉफिट हुआ, तो कैशबैक की जरूरत ही नहीं है। 2000 जीते तो भी कोई जरूरत नहीं है। लेकिन मान लो आपने 980 लगाए और आपको 300 रुपए लौटा, 680 का नुकसान हो गया, तो वो 680 रुपए आपका My11Circle भरेगा। जितना आपका लॉस है उतना आपको कैशबैक आ जाएगा। लेकिन इसके कुछ कंडीशंस है। ये अगर आप पहले से My11Circle में खेल रहे हो फिर आपके लिए ऑफर नहीं है, सिर्फ न्यू यूजर्स के लिए ऑफर है या न्यू अकाउंट्स के लिए। यदि आपका किसी कोई घर का मेंबर है जिसका अकाउंट से आप खेलना चाहते हो आप रजिस्टर कर सकते हो। देखो ऑब्वियसली उनका रजिस्टर्ड पैन कार्ड ना हो, कुछ भी रजिस्टर्ड ना हो, हर चीज जो है न्यू होनी चाहिए, ये चीज का ध्यान रखना। बाकी सारी बातें मैंने आपको बता दी है, रूल्स बता दिए हैं। ट्वेंटी टीम्स आपको उतार दिए मेगा जीएल में, हारने पे कैशबैक मिलेगा। फर्स्ट deposit पे आप मान लो हजार रुपए डाल रहे हो, आपको बारह सौ मिल जाएंगे, क्योंकि आप deposit करते समय कोड लगा दोगे CEF20, जिसपे ट्वेंटी परसेंट एक्स्ट्रा कैश है। तो ये तो बात हमने कर ली My11Circle के आज के ऑफर की। अब हम एक बार ना फटाफट से ना स्पेशली मुंबई की रिसेंट फॉर्म देखेंगे। चांसेस हो सकते हैं हार्विक देसाई खेले, जो कि बैकअप के तौर पे विकेट कीपर आए थे टीम में, ये बाद में ज्वाइन किया मुंबई पे, काफी लोगों को नहीं पता होगा, ओरिजिनली ये टीम में नहीं थे, इंजरी कंसर्न्स के बाद इनको बुलाया गया था, ठीक है। यहाँ पे आपको देखने को मिल रहे हैं इकसठ, इक्यावन, अठारह नॉट आउट, सत्रह, एक सौ चार नॉट आउट, इकतालीस। अच्छी फॉर्म है, ये खिलाड़ी खेलेगा तो फॉर्म में आया है। डोमेस्टिक इतना जो टी ट्वेंटी टूर्नामेंट चल रहे हैं भारत में, जैसे कि सैयद मुश्ताक अली, वहां पे अच्छा खेल के आए हैं। अगर मैं रोहित शर्मा की बात करूं, एक सौ इक्कीस नॉट आउट का इनका नॉक था आईपीएल से पहले। अब ये आप सोच रहे हो फॉर्म, अभी तो इन्होंने रन ही नहीं किए, ये ध्यान रखना आईपीएल से पहले मैंने फॉर्म लिखी है, ठीक है, आईपीएल से पहले, आईपीएल से पहले की फॉर्म है, तो मतलब भाई रोहित का फॉर्म, सूर्य का फॉर्म हमें देखने की जरूरत नहीं है, तिलक का फॉर्म देखने की जरूरत नहीं है, क्योंकि ये सब प्लेयर्स का तो इस साल का आईपीएल का स्कोर कार्ड अब देखने ही वाले हैं अभी। तो वो प्लेयर्स का फॉर्म देखो जो आईपीएल से पहले खेले थे, जो अभी खेले ही नहीं है, जिनको मौका ही नहीं मिला, इन सबको ऑलमोस्ट मौका मिला ही है। शिवालिक शर्मा को नहीं मिला, इनकी भी फॉर्म देख लेना, लेफ्ट हैंडेड प्लेयर है, फॉर्म अच्छी नहीं रही थी। डेविड ब्रेविस ने एक दो मैच खेले थे, वो भी स्कोर कार्ड आपको दिखा ही दूंगा, कुछ खास देखने वाला नहीं है। अर्जुन तेंदुलकर की विकेटें देख सकते हो, एक एक दो जीरो दो दो तीन विकेट जब ये आए थे खेलने आईपीएल से पहले, आईपीएल में खेले नहीं तो सबसे रिसेंट फॉर्म इनकी यही बनी। बाकी सबको ही इन्होंने मौका दे रखा है। एक कुमार कार्तिकेय स्पिनर है, ये तो खेलने चाहिए आज पीयूष चावला की जगह, जीरो तीन दो एक दो विकेट, ठीक है। मैंने ये पता है क्यों दर्शाया है, मुंबई बाहर है, किसी को भी मौका दे सकती है। बाकी मेरे हिसाब से ये लाइनअप है, ठीक है। मैं आगे बढ़ना चाहूंगा भाई, इनकी टीम बाहर है, तेरह में से चार ही मैच जीते हैं, यही लाइनअप आपको देखने को मिल रही है जो रेगुलर खेली है। स्कोरिंग देख लेते हैं किसकी कैसी रही है। जैसे आपको बताया रोहित वगैरह की जो फॉर्म है पीछे लिखी है वो आईपीएल से पहले की फॉर्म है। आईपीएल में क्या किया भाई वो यहां पता लगेगा। तो जो प्लेयर नए हैं उनकी फॉर्म वहां देखना, जो ऑलरेडी इस आईपीएल खेले हैं पूरा स्कोर कार्ड चार्ट आपको दिया है, जहां एन डिफाइन करता है नॉट प्ले, ये साइन का मतलब है भाई खेलने के बावजूद बल्लेबाजी ना आना, ठीक है। अब आते हैं स्कोरिंग पे। रोहित शर्मा का स्टार्ट ऑफ टूर्नामेंट बढ़िया था, एक सौ पांच का नॉक भी आया था, उनचास भी आया था, लेकिन भाई पिछले कुछ मैचेस में छह आठ चार ग्यारह चार उन्नीस। वर्ल्ड कप से पहले हम सब चाहते हैं भारत के कप्तान फॉर्म में आए, बट देखना होगा कि वो होता है कि नहीं, क्योंकि खुद मुंबई के कप्तान अभी फॉर्म में नहीं है। ग्यारह चौबीस चौंतीस थर्टी नाइन इक्कीस नॉट आउट दो दस दस छियालीस जीरो एक दो। सेकेंड वर्स्ट सीजन है ये आईपीएल में हार्दिक पांड्या का, बिल्कुल स्कोरिंग नहीं आई है, एक भी हाफ सेंचुरी नहीं है। ये भी कुछ करना चाहेंगे वर्ल्ड कप से पहले, हम चाहते हैं भारत के हार्दिक पांड्या फॉर्म में आए। अब ये मुंबई इंडियंस की नजर से मत देखना, ठीक है, हम भारत के वर्ल्ड कप की नजर से देख रहे हैं कि ये जो प्लेयर्स हैं अपने भारत के प्लेयर रोहित हार्दिक फॉर्म में आ जाए, बुमराह साहब फॉर्म में, उनको हम आराम दे दें, ये चाहते हैं।
रोहित शर्मा को भी अगर मिलता है रेस्ट मुझे कोई दिक्कत नहीं है वैसे। ईशान किशन जीरो चौंतीस, इनका कोई फॉर्म अच्छा नहीं था, लेकिन एक फोर्टी टू सिक्सटी नाइन आया, एक फोर्टी आया, एक थर्टी टू, फॉर्म कुछ खास नहीं है। नमन धीर ने भी कुछ खास स्कोरिंग नहीं किया, शेर पंजाब टूर्नामेंट खेल के ये लोकल पंजाब का सिलेक्ट हुए थे, यहाँ पे कुछ बड़ा नहीं किया। सूर्या जीरो से स्टार्ट किए थे, पहले तीन मैचेस नॉट प्ले, फिर फिफ्टी टू मारे, फिर जीरो, फिर सेवेंटी एट, स्कोरिंग ठीक आया, छप्पन और एक सौ दो नॉट आउट आया, पिछले मैच में मारे ग्यारह। तिलक वर्मा ने कंसिस्टेंटली रन किए, सबसे कंसिस्टेंट प्लेयर इस सीजन में कह सकते हो। कई बार आप देखोगे थर्टी प्लस किया है, दो इनके आप कह सकते हो तीन ही इनके साठ प्लस स्कोर है, तो भाई बढ़िया खेले हैं तिलक वर्मा। बाकी कोई टिम डेविड जैसा प्लेयर देखो, इनको मौके ही उतने नहीं मिले, स्कोरिंग तो इन्होंने ठीक करी ही है, 45, 42 नॉट आउट, यहाँ 35 नॉट आउट, उतने मौके नहीं मिले। लेकिन तो देखना होगा कि यहाँ पे क्या होता है। नेहाल वडेरा के दो 40 प्लस स्कोर्स आए हैं, 49 और 46, उसके अलावा ज्यादा बड़े स्कोर नहीं आए। अब विद द बैट आप पीयूष चावला को तो इतना ज्यादा मानोगे नहीं कि आपको आके स्कोरिंग दे, लगाने को हिट लगा सकते हैं, बट जरूरत पड़नी नहीं चाहिए मुंबई को, क्योंकि अगर उनको बल्लेबाजी करनी पड़ रही है फिर तो दिक्कत है भाई टीम को। अब यहाँ पे ना बॉलिंग देख लो, मेरे हिसाब से इस मैच पे बहुत बड़े चेंजेस होंगे, कोई भी चेंज करना चाहे मुंबई कर सकती है। देखो इतने सारे बॉलर यूज है, कौन कितने मैच खेला है, किसने कितने ओवर डाले हैं, कितने मेडन, कितने रन खाए और कितनी विकेट ली है। पिछले मैच में डिड नॉट बॉल, ये डिड नॉट प्ले, ठीक है, यानी कि तिलक वर्मा खेले बट बॉलिंग नहीं करी, शम्स मुलानी खेले ही नहीं इसलिए डिड नॉट प्ले. किसने कौन सा ओवर किया, हर चीज आपको बताता हूँ, ठीक है। अब ये सोलह ओवर तक ही मैच गया था, आपको याद होगा कोलकाता के सामने मैच था, बीस ओवर का मैच ही नहीं था वो। अब बुमराह ही सबसे की बॉलर थे, चार ओवर इन्होंने डाले थे, बेस्ट फॉर्म में है, बीस विकेट निकाली है। बस बुमराह के खेलने का एक रीजन हो सकता है पर्पल कैप, क्योंकि पर्पल कैप अभी हर्षल पास है, उनको पीछे करना है तो बुमराह खेल सकते हैं, ठीक है, और कोई रीजन नहीं है बुमराह के खेलने का। गेराल्ड कोटजिया दस में तेरह विकेट है, हार्दिक की तेरह में ग्यारह विकेट है, ओवर ये भी डाल रहे हैं। इस मैच में चेंजेस होंगे इसलिए मैं आपको ज्यादा बताना नहीं चाहता कौन कितने ओवर, बट मेरे हिसाब से जो बेस्ट बॉलर्स मैं इनके मानता हूँ, number one Bumrah, number two Coetzee, number तीन तुषारा। मधवाल खेलते हैं तो वो भी अच्छे पेस बॉलर है, क्योंकि मुंबई के ग्राउंड पे मधवाल का अच्छा रिकॉर्ड है, फाइफर भी निकाल चुके हैं इस ग्राउंड पे। सेम ग्राउंड पे राजस्थान के सामने उन्होंने बटलर को भी आउट किया था, बड़ी विकेटें निकाली थी। तो ये प्लेयर्स का खासा ध्यान रखना, ठीक है। कुमार कार्तिकेय इस आईपीएल खेले नहीं है, आज आ सकते हैं। बेंच पे Dewald Brevis 46 not play zero, उसके बाद मौका नहीं मिला। तेईस रन बीच में नबी किया है, रोमारियो ने पंद्रह not out, thirty nine not out, एक रन एक रन, ऐसी इनकी टीम की परफॉर्मेंस रही है। बाकी कुछ देखने वाला है ही नहीं बेंच पे, फिर भी कुछ गौर करना है तो कर सकते हो, कुछ है नहीं देखने वाला। मैं आ गया लखनऊ पे, अगेन टीम चेंजेस कर सकती है। ये टीम का ना मैंने रिसेंट फॉर्म आपको पहले कई बार दिखाया और इन्होंने हर प्लेयर को तो मौका दे रखा है, कोई छोड़ा ही नहीं, सबको कहीं ना कहीं मौका दिया है। अर्शीन कुलकर्णी, देवदत्त पडिक्कल, वो आते भी हैं तो भाई उनका कुछ फॉर्म वगैरह अच्छा था नहीं देखने लायक। जो टीम है ये आपको देखने को मिल रही है, अब इसमें जो टीम चाहे चेंज कर सकती है।
बाकी राहुल से आप चाहोगे कि बड़ा नौका है, आया नहीं है अभी तक, हालांकि इंडिया की वर्ल्ड कप टीम में सिलेक्टेड नहीं है, बट हम सबको पता है कि काफी इंपॉर्टेंट है। और डीकॉक ने भी इतना बेस्ट फॉर्म नहीं दिखाया, स्टोइनिस अच्छा खेले हैं, दीपक हुडा ठीक खेले हैं, निकोलस पुरान जबरदस्त खेले हैं, आयुष अच्छा खेले हैं, कृणाल ने ठीक खेला है, बैट से इतना मौका नहीं मिल रहा। अरशद ने लास्ट मैच में बल्ले से फॉर्म दिखाया, मैंने कितनी बार बोला था कि ये बंदा हिट लगाता है, कितनी बार बोला हुआ आपको, बहुत बार बताया, आपने देखा भी, गेम चेंजर थे हमारे। बाकी सारी बात आपसे मैं यहाँ पे स्कोर कार्ड में कर लेता हूँ एक बारी। देखोगे तो राहुल ने ठीक खेला टूर्नामेंट में, अपने बेस्ट पे नहीं रहे लेकिन फिर भी काफी स्कोरिंग करी है। 58 से स्टार्ट हुए थे, फिर ठीक ठाक नॉक्स आए, 39 आया दो बार, 82, 76 पिछले कुछ मैचेस में नॉर्मली स्कोरिंग रही। डिकॉक की तीन हाफ सेंचुरीज थी, उसके अलावा कुछ भी इनका स्कोर नहीं आया, ऑलवेज अंडर 20 गए हैं। स्टोइनिस ने बीच में 124 नॉट आउट, 58, 62 ठीक ठाक नॉक्स खेली थी, ये 62 वर्सेस मुंबई ही था, ठीक है। हुडा की एक 50 की राजस्थान के सामने नॉक अच्छी थी। निकोलस पुरान लास्ट मैच में भी 61, उससे पहले 48 नॉट आउट, काफी जबरदस्त फिनिशिंग करी है और काफी मुझे लगता है अगले आईपीएल में महंगे में बिक सकते हैं अगर इनको रिटेन ना किया जाए। वैसे लखनऊ मेरे हिसाब से निकोलस पुरान को रिटेन करेगी सबसे पहले, ठीक है, ये मेरे को लगता है। Ayush Badoni 55 not out, 29, 18 not out, 55 not out, ठीक खेले हैं जब जब मौका मिला है। बाकी आप कृणाल बहुत नीचे आ रहे हैं, 24 18 नॉर्मली स्कोरिंग करी है। अरशद खान ने लास्ट मैच में आके 58 नॉट आउट मारे, इससे पहले भी 20 नॉट आउट और 5 थे। He has the ability to hit, hard hitting करते हैं। इवन युधवीर सिंह चिराग मेन काम पेस है, बट ये भी हार्ड हिट लगाते हैं, हार्ड हिट लगाते हैं तो आपको स्कोरिंग करते दिख सकते हैं। 14 आपको रन देखने को मिल रहे हैं। बाकी और कुछ देखने वाला नहीं है, आपको यहाँ ध्यान भी नहीं देना है, ठीक है। बॉलिंग पे आते हैं। बॉलिंग में दोस्तों आपको देखने को मिल रहे हैं जब मतलब <laughs> पूरा क्राउड भर गया है भाई, हर बॉलर को इस्तेमाल किया, छोड़ा ही नहीं लखनऊ ने कोई। इनके भी बॉलिंग डिपार्टमेंट में चेंज हो सकता है, लेकिन अगर मुझसे इनके बेस्ट बॉलर पूछोगे, टॉप पे विकेट दिख रही है नवीन की 9 में 12 विकेट है, यश ठाकुर 10 में 11 है, लेकिन मैं कहूंगा मोहसिन इंपॉर्टेंट ज्यादा है जिनकी 9 में 9 विकेट है। बिश्नोई की 13 में 8 है, मैं उनको भी इंपॉर्टेंट गिनता हूँ। मयंक यादव इंजर्ड है, भूल जाओ। बाकी कृणाल थोड़े ओवर कर सकते हैं। अरशद ने 3 मैच में विकेट एक ही मिली है, लेकिन पिछले मैच में मिली थी जेक फ्रेजर मैगक की, और उसके अलावा इन्होंने 50 रन की नॉक खेल दी। इनकी बॉलिंग में भी चेंज हो सकता है, मे बी आप मनीमरन सिद्धार्थ को देख लो, मे बी शमार जोसेफ को इस मैच में देख लो, क्योंकि टीम देखना चाहेगी ना, एक मैच दिया था इनको कोलकाता के आगे, उसके बाद बाहर कर दिया। तो ये चीज इंटरेस्टिंग रहेगी कि क्योंकि दोनों टीम्स बाहर हैं, कुछ भी चेंज कर सकती हैं, क्रूशल वो चीजें रहेंगी। फटाफट से ना जो इंपॉर्टेंट मैचअप है वो देख लेते हैं, क्योंकि यार चेंजेस बहुत होने हैं, बट हमें मैचअप जो जरूरी है उन पर तो नजर डालनी चाहिए। भाई left arm versus Rohit Sharma unsaid matchup है, लास्ट मैच में वही हुआ था, मोहसिन ने आउट किया था। मिश्रा साहब ने 7 बार आउट किया, बिश्नोई ने 2 बार, मैट हेनरी वनडे में 2 बार, बाकियों के आगे एक आधी बार आउट हुए हैं, लेकिन इंटरेस्टिंगली स्टोइनिस के आगे 3 बार आउट हुए हैं जहां स्विंग रहे, और स्टोइनिस स्टार्ट पे ओवर करे तो स्विंग मिल सकती है उनको इस वेरी ग्राउंड पे, सेम ग्राउंड पे। ईशान किशन रवि बिश्नोई पे 4 बार इंक्लूडिंग लास्ट मैच, ये तो बहुत ही बड़ा मैचअप है, लेफ्ट हैंडर्स को अच्छी बॉलिंग कर रहे हैं रवि बिश्नोई। मिश्रा साहब ने 3 बार आउट किया, स्टोइनिस ने इनको भी मल्टीपल टाइम, ठाकुर साहब ने एक बार, यश ठाकुर ने।
मार्कस स्टोइनिस का नाम दोनों जगह ही आया और इवन सूर्य को तंग किया है। यहाँ पे सूर्य की विकेट लास्ट मैच में स्टोइनिस ने ली थी, ओवरऑल दो बार किया है। रवि बिश्नोई तीन बार, यश ठाकुर एक बार, नवीन एक बार। ये रवि बिश्नोई ने दोनों को टारगेट नहीं किया, तीनों को किया है। दो बार रोहित, यहाँ चार बार ईशान और तीन बार सूर्य। बिश्नोई साहब का नाम आ रहा है, भली ग्राउंड पेसर्स का है, बट क्या पता बिश्नोई साहब भी जलवा दिखाएं। तिलक वर्मा नवीन के आगे एक बार आउट हुए हैं, बाकी मैचअप्स ठीक है। फटाफट से एक बार हम बाकी के प्लेयर्स का भी मैचअप देख लेते हैं। हार्दिक पांड्या स्टोइनिस के आगे ये भी आउट हुए हैं, स्टोइनिस का नाम फिर से आया, चार बार आउट किया, three times in T twenty, एक बार वनडे। मिश्रा जी दो बार, नवीन ने लास्ट मैच में। बाकी ये बिश्नोई को बढ़िया खेले सरप्राइजिंगली हार्दिक पांड्या, बाकियों के आगे आउट हुए हैं। कृणाल अपने भाई पे भी स्लो खेले हैं ये, ठीक है, और एक बार ये मोहसिन पे भी आउट है। टिम डेविड भी रवि बिश्नोई पे फंसे हैं, यश ठाकुर पे एक बार। नेहाल वडेरा ये भाई बहुत ज्यादा फंसे हैं, एक बार यश ठाकुर लेकिन बहुत ज्यादा मोहसिन खान पे, इंक्लूडिंग लास्ट मैच। मोहसिन ने इनको कई बार शिकार किया है, सोलह गेंद चौबीस रन, तीन बार आउट, ठीक है, ये चीज देख के चलना। अब हम आ गए हैं लखनऊ की बैटिंग पे, फटाफट से देख लेते हैं। आइए, हार्दिक पांड्या ने लास्ट मैच में आउट किया था केएल राहुल को, इंटरेस्टिंग। बुमराह साहब ने दो बार किया, पीयूष चावला ने दो बार किया है, बाकी कोई ज्यादा दिक्कत दिख नहीं रही आपको। क्विंटन डिकॉक की दिक्कत दिख रही है, कोटजिया ने भी दो बार किया, पीयूष चावला ने भी दो बार, बाकी बुमराह साहब ने एक बार टी ट्वेंटी, दो बार वनडे में, ठीक है। स्टोइनिस साहब की खास दिक्कत है बुमराह के आगे, हालांकि लास्ट मैच में नबी ने किया बट वो इतना इंपॉर्टेंस नहीं है क्योंकि एकदम बाउंड्री पे कैच हुआ था, मुझे कैच भी याद है क्योंकि मेरे वाइस कैप्टन थे, सिक्सटी टू पे आउट हुए थे स्टोइनिस, एकदम बाउंड्री पे इनका कैच हो गया था लास्ट में मैच के। कोटजिया ने एक बार टी ट्वेंटी वनडे और श्रेयस गोपाल ने एक बार किया है, बाकी ये ठीक खेले हैं। दीपक हुड्डा हार्दिक पे आउट हुए थे, बुमराह पे भी आउट हुए हैं पास्ट में, ठीक है। अब बुमराह का तो अनसेड मैचअप है ही, इतने क्वालिटी बॉलर है। पुरान साहब को ज्यादा दिक्कत नहीं, लेकिन पुरान सबके आगे एक बार और बुमराह के आगे दो बार आउट है, खेले भी स्लो है, तो किसी ने रोका पुरन को तो वो है अपने बुमराह साहब, बाकी सबके आगे एक एक बार आउट है। आयुष बदोनी आकाश मधवाल पे हैं, कृणाल पांड्या साहब भाई पीयूष चावला पे दो बार आउट हुए, बाकी मैचअप्स में कुछ देखने वाला नहीं है, देखने वाले रहेंगे भाई अपनी टीम। चलिए टीम करने चलते हैं भाई। विकेट कीपिंग सेक्शन में आपको मिलेंगे सबसे पहले केएल राहुल, कमाल लाजवाब राहुल मुंबई के सामने तो देखने को मिले हैं क्योंकि इनकी दो शतक भी आई हैं तीन मैचेस में और एक मैच में पिछले मैच में अट्ठाईस पे आउट हुए थे, तो बढ़िया खेले हैं मुंबई के सामने, रिकॉर्ड अच्छा है, इंपॉर्टेंट प्लेयर है। विकेट कीपिंग इन्होंने लास्ट मैच पे नहीं करी, क्विंटन डिकॉक ने करी थी, ये ध्यान रख के चलना। निको अब देखते हैं कि ये करते हैं या फिर क्विंटन डिकॉक। वैसे निकोलस पुरान को भी मैं काफी इंपॉर्टेंट मानता हूँ क्योंकि वो बहुत जबरदस्त फिनिशिंग फॉर्म में है और इंपॉर्टेंट रहेंगे। देन आपस ईशान किशन है जिनकी फॉर्म अच्छी नहीं है बट इंपॉर्टेंट है क्योंकि ओपनर है, विकेट कीपर, रिस्क लेके ड्रॉप कर सकते हो, फॉर्म अच्छा नहीं रहा इस सीजन। भाई डीकॉक का भी कोई फॉर्म अच्छा नहीं रहा, उनको मैं ड्रॉप कर रहा हूँ, आप जानते हो प्लेयर बड़े हैं लेकिन मौके नहीं मिले। हार्विक देसाई का आपको रिकॉर्ड दिखाया था जो कि अच्छा रहा है डोमेस्टिक में, यदि खेलें ध्यान दे सकते हो। तिलक वर्मा एज बैटर बढ़िया खेले, रोहित शर्मा का फॉर्म जबरदस्त नहीं रहा, सामने मोहसिन है उन्होंने तंग भी किया है।
बट आप एक चीज देख के चलना भाई कि शायद रोहित इस मैच में थोड़ा वक्त ले, मुंबई तो बाहर है, हम सब चाहते हैं एज इंडियन कैप्टन वो कम करे। तो एक काम करते हैं, तिलक की जगह अभी रोहित को लेके चलते हैं। तिलक यदि टू डाउन दिखे तो ले लेंगे, थ्री डाउन दिखे तो इग्नोर भी कर सकते हैं। सूर्य कुमार यादव को रखा है जो कि आपको मिडिल ऑर्डर में दिखेंगे, क्योंकि अभी नमन धीर वन डाउन आ रहे हैं, ये टू डाउन आ जाएंगे। बाकी डिपेंडिंग ऑन लाइनअप आज टीम्स चेंजेस कर सकती है खुलेआम, ठीक है। टिम डेविड फिनिशिंग करेंगे, नीचे आ रहे हैं, आयुष बदोनी काफी नीचे आ रहे हैं, दीपक हुडा मिडल में आ भी जाएंगे तो भी मैं ज्यादा फोकस नहीं करा, हालांकि डिफरेंशियल प्लेयर है if you want to try. Nehal Wadhera भी काफी नीचे आ रहे हैं, नमन धीर वन डाउन आ रहे हैं, बट मैं इनको ट्राई नहीं कर रहा। अब देखो नमन धीर के केस में एक एडवांटेज हो सकता है कि भाई लखनऊ की टीम में Nicholas Pooran, Krunal Pandya, Quinton de Kock, decent amount of left handers हैं, तो कुछ नहीं मालूम एक ऑफ स्पिन से एक दो ओवर दे दें आपको, बट मैं अभी टीम में ट्राई नहीं कर रहा, ठीक है। मैं आ रहा हूँ ऑलराउंडर सेक्शन पे, जहां स्टोइनिस और हार्दिक दोनों टीम के मीडियम पेस बॉलर्स मुझे चाहिए हैं, जो आपको मीडियम भी करके देंगे, आपको स्कोरिंग भी दे सकते हैं, ध्यान रखना बल्ले से भी काम करते हैं। कृणाल लेफ्ट आर्म स्पिनर है, who can always contribute with the bat, हालांकि मैं इनको रख नहीं रहा हूं टीम में। नबी को भी नहीं रखा, रोमारियो को भी नहीं रखा। अंशुल कंबोज मुझे इंप्रेसिव बॉलर लगे हैं, ये हार्ड हिट के लिए भी जाने जाते हैं, जो मैं आपको जैसे बताया कई बार अरशद खान के बारे में, वो काम ये भी कर सकते हैं। इनकी बॉलिंग मुझे जबरदस्त लगी, विकेट टेकर लगे, बस इनको ओवर मुझे लगता है चार ओवर ना स्टार्ट में आप इकट्ठे ही करवा रहे हो, इनको अगर मिले ना एक आधा ओवर डेथ में मजा आ जाए। पिछले मैच में मैंने लिया था, दो कैच भी कर गए थे, विकेट भी ले गए थे कोलकाता के सामने, बट यहाँ मैं अभी नहीं इन पे फोकस कर रहा। अभी मैं जा रहा हूँ बॉलिंग सेक्शन पे, जहां मेरी पहली चॉइस है बुमराह साहब, मेन डेथ बॉलर है, बाई चांस टीम रेस्ट देती है तो छोड़ देंगे। नवीन उल हक क्योंकि इस ग्राउंड पे स्विंग चली है, इनके पास वो स्किल है जहां पे ये स्विंग करते दिख सकते हैं आपको। देन ऑफ कोर्स यहाँ पे मैं लेना चाहूंगा रवि बिश्नोई और मोहसिन और अरशद में एक, देखो स्विंग यहाँ पे मिलती है, दोनों अच्छे बॉलर है। मोहसिन लास्ट टाइम अनलकी थे, विकेट नहीं मिली थी और हमने ड्रॉप किया था, हमारा फायदा हुआ था, लेकिन इस मैच में मैं मोहसिन को रख रहा हूँ। आप अरशद की बैटिंग देखते हुए उनको रख सकते हो, तो ये चीज थोड़ी सी टॉस पे देखेंगे। अगर आप चाहो रवि बिश्नोई को छोड़ के दोनों को रख सकते हो या तिलक को भी रख सकते हो। तो रवि बिश्नोई के साथ आप पास बहुत ऑप्शन रहेंगी, नुवान थुशारा भी है इनफैक्ट, नुवान थुशारा को भी रख सकते हो, तो बिश्नोई को छोड़ सकते हैं या मोहसिन को। एक काम करते हैं, ये हम डिसीजन थोड़ा टॉस पे करेंगे, बट फिलहाल मैं नुवान तुषारा को रख रहा हूँ एज ओवरसीज बॉलर, इंपॉर्टेंट है, बट मार्क माय वर्ड्स आज के मैच में दोनों टीम्स बड़े चेंजेस कर सकती है, बाहर है भाई टूर्नामेंट से, तो वो जो बड़े चेंजेस है फाइनल टीम तो आपको टेलीग्राम पे ही मिलेगी, यहाँ मैंने सारा समझा दिया है। और शमार जोसेफ के लिए तो तगड़े पेस बॉलर है, ध्यान रख लेना, एक्सप्रेस पेस बॉलर है, मैं ट्राई कर लूंगा। ऐसे बॉलर क्या होता है ना, रन खा भी जाए तो विकेट ले जाते हैं। तो मेरी टीम फिलहाल ये बनी। मैं आपको बहुत क्लियरली बोलना चाहूंगा भाई, आज के मैच में चेंजेस होने हैं, जो बदलाव होंगे, ठीक है, बदलाव उसके कारण मेरी जो टीम है वो फाइनल आएगी टेलीग्राम में। टेलीग्राम का लिंक कहाँ मिलेगा, वीडियो डिस्क्रिप्शन टॉप कमेंट में जरूर जुड़ना है। सीवीसी की बात कर लेते हैं, जो बेस्ट मुझे दिख रहे हैं दोस्तों, मैंने लास्ट मैच में जब मुंबई का मैच हुआ था लखनऊ से, ये ऐसा ही कॉम्बिनेशन किया था स्टोइनिस और राहुल का। उस मैच में मैंने कैप्टनसी राहुल को दी थी, उन्होंने एक दो कैच पकड़े थे और 28 रन लगा दिए थे, लेकिन मेरे वाइस कैप्टन थे स्टोइनिस, जिन्होंने 62 मारे थे और विकेट भी ली थी। तो इस मैच में मैं कैप्टनसी स्टोइनिस को दे रहा हूँ, वाइस कैप्टनसी राहुल को। यदि मुझे ऐसा दिखा कि भाई बिल्कुल ही यहाँ पे जो है ना, मुझे अगर लग गया ऐसा थोड़ा सा भी कि भाई स्टोइनिस को ओवर नहीं मिलने वाला तो मैं चेंज कर दूंगा। हालांकि मुंबई के ग्राउंड पे स्विंग रहता है तो अच्छे ऑप्शन है यहाँ स्टोइनिस यदि उन्हें ओवर मिले। ये जहां स्विंग रहता है वहां विकेट लेते हैं। Captain Stoinis, vice captain Rahul. Last match में स्टोइनिस ने ओवर नहीं डाला, बहुत सारे बॉलर थे लखनऊ में, वो हम कैलकुलेट करेंगे, टेलीग्राम पे आपको इन्फॉर्मेशन मिल जाएगी, इसलिए अपडेट जरूर देखना। फाइनल जो चैनल में आएगा, लिंक मिलेगा वीडियो डिस्क्रिप्शन में। यूट्यूब पर सब्सक्राइब नहीं किया, सब्सक्राइब करके जाना। अगली वीडियो में मिलता हूँ।